में सबसे पहले बात करते हैं वन के बारे में। ये पूरा जो ड्रेस रहता है वो स्लीपिंग सूट के तरह आप यूज़ कर सकते हो। इसमें बच्चों को बहुत बढ़िया नींद आती है। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ये पूरी जिप लगी हुई है और इस जिप को बच्चों को लग ना जाए इसलिए ऊपर की तरफ़ ये क्लोथ से कवर किया गया है। ये टू वनीस का पैर है जो मैंने एच एन एम से ऑनलाइन बाय किया है। वनीस में ये एक और डिफरेंट टाइप के वनीस है जिसमें यहाँ पे बटन्स लगे हुए हैं। आप देख सकते हो ये दो का पैर है जो मैंने फ़र्स्ट क्राई से ऑनलाइन परचेज किया है। यहाँ पे बटन्स है और यहाँ पे भी बटन है। तो ऊपर से गले से निकालते टाइम भी बच्चे को अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा। और प्लस इसका प्लस पॉइंट ये है, जो जिप वाला पहले वाला वनीस था, उसको पूरा निकालना पड़ता है डायपर चेंज करते टाइम। इसमें आप यहाँ से ओपन करके दे, यहाँ से भी इसको पूरा ओपन करके फिर डायपर चेंज कर सकते हो तो पूरा वनीज निकालने की ज़रूरत नहीं है। ये आप देख सकते हो, zero to three month size है और ये मैंने फ़र्स्ट क्राई पे से ऑनलाइन परचेज़ किया है, ये दोनों का पैर है। ये एक और वनीज है जो हाफ़ पैंट वाली है, इसका कलर बहुत ज़्यादा ब्राइट है, इसमें बच्चों के फ़ोटोज़ बहुत क्यूट आते हैं। ये कार्टर ब्रांड की है और ये मैंने फ़र्स्ट क्राई डॉट कॉम पे से ऑनलाइन परचेज़ की है। ओके, ये फोर वनीज का पैर है। इस, ये जो वनीज है उसको मैं, ये जो ट्राउज़र्स हैं उससे पैर करती हूँ। ये ट्राउज़र तीन का पैर है। ये मैंने एच एन एम से ऑनलाइन परचेज़ किए हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे ये इलास्टिक दिया गया है। इससे क्या है, ये स्ट्रेचेबल हो जाता है तो बच्चे के फुट के साइज़ के हिसाब से ये जो बूटीज़ है वो एडजस्ट हो जाएगी तो उसको छोटी या बड़ी नहीं रहेगी, इसका फिटिंग बहुत परफेक्टली आ जाएगा। और ये जो मटेरियल दिया गया है इसका फिटिंग बहुत बढ़िया है, ये कहीं पे भी बच्चे को छुपता नहीं है, एकदम वायरलेस मटेरियल है। और ये मैंने एच एन एम से ऑनलाइन परचेज़ किया है। तो ये आप देख सकते हो कि उसमें थ्री डिज़ाइंस दिए हुए हैं। एक ये लाइनिंग वाला है, ये प्लेन ग्रे है और ये जो तीसरा वाला है इसमें ऐसे बढ़िया बढ़िया क्लाउड्स बने हुए हैं। ये क्लोथ्स बच्चों में बहुत क्यूट दिखते हैं। फ्रेंड्स, तो अभी हम बात करेंगे टी शर्ट्स के बारे में। बच्चों में बहुत वैरायटीज़ रहती है टी शर्ट्स में। टी शर्ट्स में मेन चीज़ ये है कि मुझे ये बटन वाले जो टी शर्ट है, ये सेंटर में बटन है, ये दोनों में, ये जो आप देख सकते हो साइड्स में बटन लगे हुए हैं, वो ज़्यादा पसंद है। इसकी मेन चीज़ ये है कि बच्चों को जब ऊपर से हम टी शर्ट डालते हैं गले से, जो बटन्स वाले नहीं रहते हैं, तो बच्चा बहुत अनकंफर्टेबल फील करेगा। मुँह पे पूरा टी शर्ट आ जाएगा उस वजह से। इसमें ये बटन्स पूरे ओपन हो जाएँगे, पूरा ओपन हो जाता है, तो बच्चे को रख के आप कंफर्टेबली पहना सकते हो। तो आपकी कंफर्ट के लिए और बच्चे के कंफर्ट के लिए, दोनों की कंफर्ट के लिए ये जो बटन्स वाले टी शर्ट है वो ज़्यादा सही रहेंगे।
और ये जो जबलास है वो भी आगे से ही आप पहना सकते हो। इसमें अभी सबसे पहले चालू करेंगे ये जबलास से। ये तीन का पैर है, तीनों के बहुत क्यूट से कलर है। ये ज़ीरो कंपनी का है और ये one two three month size है। ये मैंने फ़र्स्ट क्राई से ऑनलाइन परचेज़ किए हैं। बात करते हैं ये जबलास की तो ये फुल स्लीव्स के होने की वजह से मैं रात को बेबी को पहनाती हूँ। जब हमारा एसी ऑन रहता है तो ये जो है डबल लेयर होता है, ये रैप वाला है तो उसकी वजह से ये एक लेयर हो गया, ये दूसरा लेयर हो गया तो उसकी वजह से प्रोटेक्शन भी थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, प्लस ये फुल स्लीव का होने की वजह से एसी में बहुत बढ़िया रहता है। तो ये फ़र्स्ट क्राई डॉट कॉम पे से ऑनलाइन परचेज़ किया है मैंने और ये ब्रांड का नाम है ज़ीरो। ये जो जबलाज है वो ये ये वाला मैंने लोकल शॉप से परचेज़ किया है और ये मैंने जो जॉनसन एंड जॉनसन का बेबी का किट आता है उसके साथ ये फ्री में आया है। इसका मटेरियल बहुत बढ़िया है। ये दोनों क्यूकम्बर कंपनी के हैं और ये मैंने फ़र्स्ट क्राई से ऑनलाइन परचेज़ किए हैं। और ये जो है वो दो का पैर आता है। इसकी पैर वाला टी शर्ट अभी मैंने यहाँ पे रखा नहीं है, पर उसका भी बहुत क्यूट सा कलर है। ये बेबी ओई कंपनी के है, zero to three month size है और ये मैंने फ़र्स्ट क्राई डॉट कॉम से ऑनलाइन परचेज़ किए हैं। कैप्स, मिटन्स एंड बूटीज़ जो है वो बहुत एसेंशियल है बच्चे के लिए। ये तो कैप का पैर है जो मैंने एच एन एम से ऑनलाइन परचेज़ किया है। इसका मटेरियल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और ये जो कैप है उसको मैंने आपको दिखाया था, जो तीन ट्राउज़र थे मेरे उसमें से ये मैचिंग है, ये दोनों एच एन एम के हैं। जब भी मेरा बच्चा ये वाला ट्राउज़र पहनता है तो मैं ऊपर ये वाली कैप पहना देती हूँ, तो इसका पैर बहुत क्यूट लगता है। और बाकी के ये जो तीन कैप है वो तीनों उसके साथ पैर मिटन्स और बूटीज़ के साथ है, जिसको मैं जब भी रखती हूँ तो कैप के अंदर रख देती हूँ, तो जब भी बच्चे को पहनाना पड़ता है तो डिफरेंट डिफरेंट कैप और उसके साथ मिटन्स और बूटीज़ ढूँढने में कुछ परेशानी नहीं होती है। आप देख सकते हो ये जो है मैंने फ़र्स्ट क्राई पे से ऑनलाइन परचेज़ किया था, ये उसके मैचिंग मिटन्स है और ये बूटीज़ है। इसके भी साथ ऐसी पैर है और इसके भी मैचिंग में कैप्स और मिटन्स और बूटीज़ है। पर ये जो बांधने वाले कैप रहते हैं वो बहुत सही रहते हैं बच्चे के लिए, उससे जो ईयर है उसके वो परफेक्टली कवर्ड हो जाते हैं। ये सारे जो कैप है उसमें इतना अच्छा फिटिंग नहीं रहता है, बच्चा अगर हिलता भी है तो उसके जो ईयर्स है वो अनकवर्ड हो जाएँगे और हमारे कैप का पर्पस सर्व नहीं होगा।
मैंने अपने टेलर से भी क्लोथ लेके दो कैप सिलाए हैं उसके, जिसमें नीचे की तरफ़ ऐसे उसको बाँध सकते हैं और मैं घर पे वही ज़्यादा पहनाती हूँ। ये सब बच्चे की फ़ोटोग्राफी के लिए बहुत बढ़िया है, पर ये कैप्स अपना जो कान ढकने वाला पर्पज़ है वो इतना सब नहीं करती है। तो आप मीटन्स और बूटीज मन चाहे उतने ले लीजिए ऑनलाइन, पर कैप्स अगर आप सिलवा सको लोकल टेलर से या फिर ख़रीद सको तो ऐसी बांधने वाली कैप खरीदना वो ज़्यादा अच्छी रहेगी। ये वाली कैप्स जो है जिसमें धागा नहीं रहता है नीचे, वो इतना पर्पस सर्व नहीं करती है। सॉक्स के बारे में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि वो बच्चे को चुभने नहीं चाहिए। ये जो भी उसका स्ट्रेचेबल मटेरियल रहता है वो बहुत बढ़िया होना चाहिए। आप देख सकते हो ये पूरा स्ट्रेच होता है और बहुत स्मूथ सा सॉफ्ट सा ये मटेरियल है। ये सॉक्स की ये पूरी फाइव पैर्स में ये थे, यहाँ पे मैंने फोर रखे हैं पर एक और पैर है मेरे पास। ये बहुत क्यूट से है। ये ऑलमोस्ट जब आप बेबी को पहनाओगे तो नी के नीचे तक आ जाएँगे। तो जब भी मैं बेबी को शॉर्ट्स पहनाती हूँ तो इसके नीचे ये सॉक्स पहनाती हूँ और जब पूरा वनीज में रहता है मेरा बेबी तो उसके नीचे मैं बूटीज पहनाती हूँ। और ये जो फाइव पेयर्स ऑफ सॉक्स है वो भी मैंने एच एन एम से ऑनलाइन परचेज़ किए हैं। ये five pairs four ninety nine में आए हैं और इसका मटेरियल बहुत बढ़िया है। बात जब क्लोथिंग एसेंशियल की है और उसमें भी बात जब न्यू बॉर्न की क्लोथिंग एसेंशियल की हो रही है तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट है उसमें स्वाडल्स। ये जो स्वाडल्स है वो आप अगर हॉस्पिटल का भी चेकलिस्ट बना रहे हो कि बेबी के बॉर्न होने से पहले जो चीज़ें बाय करनी है तो उसमें फटाफट से आप लिस्ट में सबसे पहले ऐड कर दीजिए स्वाडल्स को। अभी ये स्वाडल्स का इम्पॉर्टेंट वो है कि बेबी को ये फीलिंग देगा फर्स्ट फ्यू मंथ्स तक कि वो अपनी माँ के वॉर्म में ही है, तो उसका जब वो बाहर की दुनिया में आता है तो अपना एनवायरनमेंट एकदम से चेंज नहीं हो जाएगा, तो बेबी एकदम कंफर्टेबल सेफ फील करेगा और उसको नींद भी बहुत बढ़िया आएगी। तो जब हम उसको मॉर्निंग में बात देते हैं बेबी को, तब फर्स्ट फ्यू मंथ्स तक हर रोज़ उसको स्वाडल कराना है। तो अभी स्वाडलिंग क्लोथ्स आप कहाँ से परचेस करेंगे और उसकी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ क्या है। ये जो दो स्वाडल के क्लोथ हैं ये रेडीमेड है, वो यहाँ से आगे से ऐसे ओपन होते हैं। आप यहाँ से बेबी को इसमें उसके पैर को रख के फिर ऐसे कवर करके ये पोर्शन नीचे जाएगा और ये पोर्शन ऐसे ऊपर हो जाएगा। ये रेडीमेड स्वाडल्स है, ये मैंने फर्स्ट क्राई ऐसे ऑनलाइन बाय किए हैं।
और ये दोनों ही कलर बहुत ब्राइट एंड बढ़िया है। ये मैं अपने हॉस्पिटल में भी बेबी के लिए लेके गई थी डिलीवरी के टाइम पे। और अभी ये जो तीन स्वाडल्स हैं, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये। ये म्यूज़लिन क्लोथ्स है। आप अगर ध्यान से देखोगे तो बहुत ही सॉफ्ट सा मटेरियल है ये। और इसमें एकदम बारीक बारीक ये जैसे होल्स जैसा है तो उसकी वजह से क्या है, ये क्लोथ एकदम ब्रीदेबल हो जाता है। तो जब भी आप बेबी को रैप करोगे तो उसको हवा भी मिलती रहेगी। तो बेबी के लिए, स्किन के लिए भी ये बढ़िया रहेगा। आप देख सकते हो ये का ये इसमें देखिए, ये ये तीन का पैर है और ये बहुत लंबा स्वाडल का मटेरियल है और इसकी प्रिंट भी बहुत बढ़िया है। इसमें आप बच्चे को सही से रैप कर सकते हो। ये जो स्वाडल का है जो मटेरियल है, ये भी प्योर कॉटन है हंड्रेड परसेंट। ये मैंने लोकल शॉप से बाय किया था और ये वाला भी मैंने लोकल शॉप से परचेज़ किया था। अगर आपने मेरा हॉस्पिटल बैग के पैकिंग वाला वीडियो देखा है तो तब मेरे पास ये इतने ही स्वाडल थे, पर क्योंकि मेरा बेबी स्वाडलिंग बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहा था तो फिर ये महंगे वाले स्वाडल्स मैंने बाद में परचेज़ किए हैं।